नमस्कार, बंक की जंग की शुरुवात हम कर लेते हैं नंदी ग्राम से स्वक्य जो सबसे बड़ी खबर मिल रही है अब वो आपको बता देते हैं टीमसी और बीजेपी कारेकरता है इस वक्त आपने स्वक्त आपने दिखाई दे रहे हैं नंदी ग्राम से स्वक्य बहुत बड़ी खबर तो टीमसी और बीजेपी दोनों ही कारेकरता आपने सामने दिखाई दे रहे हैं जम करके हंगामा किया जा रहा है एक दूसरे पर आरोप लगाया जा रहा है बड़ी खबार बंक की जंग में इस वक्त आपको बता रहे हैं बिल्कुल तो टीमसी वाले कहरें, बीजेपी जूट बोल रही है, बीजेपी कहरें है, टीमसी कारे करता जूटे है, रमन मेरे सहियोगी वही मौजूद है, उनका हम सीधा रुख खर लेते हैं, रमन अभी क्या स्थिती बनी हुई है? बिल्कुल यहां पर इस वक्त हम यहां पर खड़े हैं, और देख सकते हैं, आपकी अब जाकर फूलिस यहां पर पहुंची है, और थोड़क सी शान्ती का मौल यहां पर जमा हुआ है, लेकिन दो तरफ अगार देखेंगे, तो दो नराज हैं, एक तरफ भरती जंदा पार्ट हैं, वो भी नारे लगा रहे हैं, तो इस वक्त यह जो पूरा का पूरा महाल है, दोनों कारेकरता आपस में यहां पर बिड़े हुए हैं, और जिस पूलिस की बात कर रहे थे, काफी देर बाद यह लोग यहां पहुंचे हैं, जबकि यह जो इलाका है, पूरी की तरह से लगी थी, तो यहां पर लेकिन जैसे ही पूलिस आई, उसके पाद सारी पूलिस चले गए, कोई-कोई नाम और निशान नी, उसके बाद हंगा मश्रूवा पहले टीमसी के कारेकरता है, उन्होंने बीजेपी के कारेकरता को दोड़ा दिया, उसके बाद हंगा मश्रूवा तोड़ी देर बाद बीजेपी और टीमसी दोनों के की कारेकरता है, यहां पर पहुंच गया और अपनी बातें यहां पर कहने लगे, यानि अब एक बीज में आप देख सकते हैं, पुलिस का एक ओफिसर नजर आएगा, उसके एक तरफ टीमसी के कारेकरता है, दूसरी पहले नहीं होनी चाहिती थे और इसलिए शायद यह सवाल उठाया गया कि बश्यम बंगाल में जो चुनाव है, वो शांति पूर्ण करवाना एक बहुत बड़ी चुनावती है, और इसलिए जगदी दावनकर गरवर्नर थे, वो ग्रेमंतरी से भी मिले थे, और यह चुना मिनट तक कोई फोर्स, कोई पुलिस यहाँ पर नहीं पहुंची है, जबकि यह सवेदंशी लिला का था था, थोड़ी दिर पहले बीमस्पी आये और उसके बाद वो यहाँ से कुछ बयान लेकर चले गए, हालांकि उन्हें पता था कि दोनों ही पार्टियों के कारेकरता य लेकिन पुलिस बड़ी देर से यहाँ पर पहुंची और अब यह आप देख सकते हैं, इधर भारते जंदा पारटी के कारेकरता, इधर टीमसी के कारेकरता और यह हंगामा अभी भी यहाँ पर जारी है, तो यह जो एक जूट था, तो क्या था यह उन्होंने इस तरह राट होबे की जा रही थी, क्या यह खेला होबे कहा जा रहा था, कि इस तरह का जूट पहला जाए जाएगा, उसके पार कारेकरतां को बढ़काया जाएगा, और जो माहौल है, वो следu बात पे इक खेला होबे है, तो यह लोगत तंदर के लिए बहुत खराभ खेल है, जिसकी शुरुआत अगर परश्यमंगाल की जमीन से होती है तो ये बिलकुल भी परश्यमंगाल की अर्ष्मिता परश्यमंगाल की सस्कृति और परश्यमंगाल के कल्चर से जुड़ी भी बात नहीं है और अगर ये खेला होबे है तो ये बहुत ही खराब खेला है जिसकी और कोई भी जो थोड़ा भी मुख्यमंत्री सुरक्षा को जानता है उसारे पोटो कॉल्स को जानता है वह अच्छी तरह से जानता है कि उनके इतनी कारे करता है और कोई कैसे हमला कर सकते हैं इससे तो फूरी तरह अप मानेंगे यह सारी सारी दस्मीरे आप देख सकते हैं आप तो सर बड़ी देर से आप आए इतनी सैंसिटिव एलाका था तो आप जो आपको पहले से नहीं रहना चेहता अब आप हमें हटा रहे हैं यहां से अप पहले कहां थे जब यहां आप आप थे कहां बाद बात अब क्यों तो यह देखिए यह पुलिस है जब हंगामा हो रहे थे यह पशिम बंगाल के पुलिस है और तब यहां नहीं थे जब दोनों कारे करता आपस में बिड़े वे थे 20 मिनट तक कोई यहां नहीं था लेकिन अब यह यहां पर पहुंचें अब यहां पर पहुंचें और सबसे पहुंचें उन्हें भी हटाया जा रहा है यह फिर सिर्फ पत्रकारों को बार निकालने की बात हो रही है कारे करताओं को क्या ख़देड़ना शुरू हुआ है पुलिस का अब तक देखें बिल्कुल यहां पर आप देख सकते हैं दोनों ही पार्टियों की कारे करता जमा है इधर भी जमा है और उधर भी जमा है और पुलिस यहां से अब हटाने की कोशिश कर गिये लेकिन पहले हो शाद मीडिया के कैमरों को यहां से अटाना चाहती है और यह तस्वीर देख रहें सीधा सीधा यहां पर दोनों ही कारे करता आपस में बात करते हुए पुलिस से बात करते हुए लेकिन यह इस्तिती आते ही नहीं यहां पर अगर पहले से यहां पर तैनात की गई होती पुलिस फोर्स तो बिल्कुल यह तस्वीर सामने नहीं आती जो कल आई है अगर पहले से इतना ध्यान रखा, ज्वाता रवन आपने बिलकुल सही कहा, सर्फरास सैफी भी क्योंकि हमारे साथ जुड़े है, सर्फरास देखे किस तरीके से आपर जो टेमसी और बीजीपी के कारे करता है, आपस में भेड रहे हैं, आप जहां पर मौझूद हैं, स्सक्य हम अस्पताल के बाहर, वहाँ पर क्या टेमसी के जो कारे करता है, वो मौझूद हैं, और क्या तस्वीरे वहाँ से आरिंजर दिखाएं? अपने केमरमेंट से कोँगा कि ये भी तस्वीरे दिखाएं, कि तमाम जो लोग हैं, वो यहाँ पर इस वक्त आना शुरू हो गए हैं, ये तस्वीरे आप देखिए, लगातार हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं, कि यहाँ पर अभी जो भीड है, वो बढ़नी हैं, और ये देखे किस तरीके से लाइन लगा के बैठे हुए हैं, हलाकि थोड़ी एववेस्था जरूर हुई है, जो कि चीफ मिनिस्टर है, प्रोटोकोल है, तो लोगों को थोड़ी दिखततों का सामना जरूर करना पड़ा है, ये अपने दर्शकों को दिखा रहे हूँ मैं, बात करेंगे अब, कब से आप पिनितजार करें, किस चीज़ के लिए हैं, और जिस तरीके से यहां पर है, आए कुछ तस्वीर और दिखाने की मैं कोशिश करता हूँ, बहुत सारे लोग यहां पर मौजूद है, ये अलग अलग जगा की तस्वीर दिखा रहे हैं, और प्रशंसक पहुंचे हुए हैं, ऐसे में सुरक्षा के क्या इंतजाम है, प्रशंसकों की जहां तक आब बात कर रहे हैं, तो प्रशंसक ऐसे नहीं कि यहां पर आके भी फिलाल ऐसी कुछ चीज़े हैं, ये बिल्कुल स्ट्रेट वे मैं कहा दूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं क् प्रशंसकों के पहुंचनी की बात हो रहे हैं, उनके जो सपोर्टर है, जो टीमसे के सपोर्टर है, वो आ रहे हैं, एक के जो दुगे हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं कि कठे हो के लॉबी बना के कहीं एक में खड़े हैं, ये देखें, यहां पर मैंने आब बार बार दिखाए जो ये पुलिस सेक्यूरिटी है, जो बैरिकेड करके रखी हुई है, ये पूरी बैरिकेटिंग है, यानि यहां से अंदर कोई नहीं जा सकता है, यहां से एंट्री जो है, उनकी है जो पेशेंट है, पेशेंट के तिमारदार है, तो अंदर भी कोई प्री नहीं है, अंदर ब्लॉक पर वहां पर दीदी अंदर में एडमिट है और यहां पर जो उनके प्रशन सकते वो कल थे आज यहां पर कोई भी नियाब दे सकते हैं पुरा खाली है अंदर जो लोकेशन है जहां पर आपने भीड़ देखी वो दरासल पेशेंट है या कोरोना वैक्सिन के लिए आते हिमारदार है यानि कि अभी रोट उतने जो हम सोच रहते की समर्थक शायद वहां पर मौज़ूद होंगे वो नहीं है रमन का रुक कर लेते हैं रमन क्या तस्विरें वहां पर से क्या जो हंगायमा वह भी जा रही है देखें बिल्कुल बिल्कुल इस अक्तम यहां पर मौजूद है और अब यहां पर पुलिस आई है थोड़ा सा माहौल शांत हुआ है लेकिन जो कारे करता है वो भी अभी यहां पर मौजूद है यह तस्विरें आप देख सकते हैं एक तरफ टीम से यह कारे करता दूजी त पुलिस ने कुछ पुलिस वाले यहां पर पहुचे हैं और अब थोड़ा सा माहौल यहां पर शांत होता हुआ दिख रहा है आगल पकल तारे करता अभी भी मौजूद है दोनों पार्टियों के कारे करता यहां पर मौजूद है लेकिन जब सबसे बड़ी बात यह है कि पुलिस निर्वेक्ष तरीके चे हो ताकि कोई भी आदमी अपने मताधिकार का पर योग बिना डरे कर सके और यह पूरी घटा में फिरस अपने दर्शकों को बताना चाहूँगा कि यहां पर क्या हुआ है कल यहां पर दीदी पहुची थी दीदी यहां पर हल दिया से नॉ उसके बाद एक जो उन्होंने कहा अप टीम्ची के नियताओं का कहना था कि उन्हें चोट लगी गही घेरा गया और सुबह जब हम यहां पर पहुचे इस्थानिया लोगों से बात की तो उन्होंने कहा कि यह जुट कहा गया है फिर उसके बाद बीजेपी के कारे करता है फ यहाँ पर चोट लगी है, यहाँ पर कुछ लोगों ने मेरे साथ गहरा है मुझे और उसके बाद हमला किया है, यह कोई साजिश है, तो यहाँ पर क्या पुलिस फोर्स तैनात नहीं होनी चाहिए ठीक है, सिर्फ यहाँ पर फॉर्मिल्टी के लिए डीमो रस्पी को आना चाह और वहीं दूसरी तरफ अब उन्हें जूटा बताया जा रहा है, इसे लेकर भी नाराजगी हो सकती है, माहल क्या है टीमसी दफ्तर के बाहर का? यहाँ पर पुलिस फोर्टेस करें गा, उन्हें का कि नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, हमने का हाबडा पुल्वी में अद्ना पुल से उस तरह की कुछ खबरें आई, बोले हो सकता है कि लोकल यूनिट जो वहां की काईया है, उन्होंने प्रोटेस्ट किया हो, लेकिन हमारी यहाँ पर पुलिस फोर्टेस के लिए उनको अंडर ऑब्जेरवेशन रखा गया है, चुनाव आयोगनिस पर रिपोर्ट मांग लिए, अब आगे सबसे बड़ी बात है कि आज TMC का मैनिफेस्टो घोशना पतर जारी होना था, जो कल मंता दीती को चोट की वज़े से अब टाल दिया गया है, अब ये कब नहीं तारीक आएगी, ये भी जल्दी TMC की तरफ से बताया जाएगा, कि अब मैनिफेस्टो इस चुनाव के लिए कब यहाँ पर जारी होता अब देख लिए गाड़ियां आम दिरों की तरह आ जा रही है, कहीं कुछ नहीं है, कल इका दुखकर जुकर दिदी को नंदी गराम से लाया गया था, कोलकाता, अब लगातार नजरे बनाए रखे, आपसे पलपल के अपडेट हम लेंगे लेकिए